जय श्री राधे मित्रों, हर हर महादेव, जय माँ चंद्रवदनी। मित्रों, chanderbadni bhakti ras channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन और माँ भगवती का आशीर्वाद सभी पे बना रहे। chanderbadni bhakti ras channel के माध्यम से मित्रों, आजकल आप आपको हम नवग्रह के सूक्ष्म और सटीक उपायों से अवगत करा रहे हैं, जो उपाय हम स्वयं अपने घर में आसानी से कर सकते हैं और नवग्रहों को प्रसन्न कर सकते हैं, तो उन उपायों से अवगत कराया जा रहा है। तो इसी कड़ी में शनि ग्रह तक के उपाय हमने आपको बताए, तो अब आज राहु ग्रह के सटीक और सूक्ष्म उपायों से आपको अवगत कराएंगे। तो इससे पहले की वीडियो जिसने नहीं देखी वह सभी शनि तक, शनि ग्रह तक के सूक्ष्म और सटीक उपायों का वीडियो पीछे देख सकते हैं। और सभी से एक ही आग्रह है कि वीडियो को आप अधिक से अधिक शेयर करें और जो भी चैनल में नए आए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि आगे आने वाले जो भी वीडियो हैं वह आप सभी तक पहुंच सकें। और आप सभी को वीडियो कैसे लग रहे हैं यह भी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बताएं और वीडियो को अंतिम तक अवश्य देखें। तो अब हम कुंडली में अगर राहु अशुभ हैं तो उनके लिए क्या सटीक उपाय किए जाएं, क्या सूक्ष्म उपाय किए जाएं जिससे राहु ग्रह जो हैं प्रसन्न हो जाएं। तो कुंडली में राहु के अशुभ रहने पर अनेक प्रकार की विघ्न बाधाएं आती हैं, पारिवारिक विघ्न बाधाएं और अनेक प्रकार की सभी विघ्न बाधाएं जीवन में होती हैं, उलझने होती हैं और धोखा भी खाया जाता है और अपयश के भी योग बनते हैं। तो यह सब राहु की अशुभता के कारण होता है। तो राहु की शुभता के लिए क्या करना चाहिए? सर्व, सर्व, सर्वप्रथम जो उपाय है, राहु को यदि प्रसन्न करना है तो सबसे पहला उपाय क्या है कि आपको अपनी माता को प्रसन्न रखना चाहिए। अगर माता को प्रसन्न रखेंगे तो राहु शुभ फल देते हैं। तो सबसे पहले अपनी माता को प्रसन्न रखें, शराब मांस का सेवन न करें और पर स्त्री से दूर रहें। घर में काले कुत्ते को पालें, उस काले कुत्ते को पाल करके उसे जो भी भोजन इत्यादि कराते हैं उससे राहु जो हैं प्रसन्न होते हैं। और नारियल जो है वह बहते हुए पानी में बहाएं, जो नारियल है उसे बहते हुए में पानी में बहाएं, जिससे राहु जो है प्रसन्न होते हैं। खाना जहां बना हो वहीं बैठकर खाएं, जहां खाना बना हो वहीं बैठ करके खाना चाहिए, इससे भी राहु ग्रह, राहु देवता जो हैं, राहु ग्रह जो है प्रसन्न होते हैं। और सोच विचार करके कुछ भी काम करें, जो भी काम करें वह सोच और विचार करके काम करें, हट ना करें, हटी ना बने और कभी-कभी सतपात्र को दान भी करें। कभी-कभी कोई आपको सतपात्र मिलता है तो उसे दान भी करने, करना चाहिए। और केसर का तिलक जरूर लगाएं और चांदी का टुकड़ा जो है अपने पास हमेशा रखें। इससे शनि, इससे जो है राहु ग्रह जो है प्रसन्न होते हैं। और किसी को भी जीवन में धोखा न दें, किसी को भी व्यक्ति को धोखा न दें। अगर आपने किसी को धोखा दिया तो समझो आपका राहु और अशुभ हो जाता है और वह अशुभ फल देता है। इसलिए कभी भी किसी को धोखा न दें। यह सूक्ष्म उपाय आप राहु की प्रसन्नता के लिए कीजिए, राहु निश्चित ही प्रसन्न होंगे। जिस जातक के जन्म कुंडली में राहु अशुभ बैठे हुए हैं, नीचस्थ बैठे हुए हैं, उस जातक को यह उपाय जरूर करने चाहिए। और जिस जातक के जीवन में अनेक प्रकार की विघ्न बाधाएं, उलझने, धोखा, अपयश हो रहा है तो समझो उसे राहु ग्रह से वह पीड़ित है, तो वह यह राहु के उपाय जरूर करें। उससे राहु ग्रह जो हैं प्रसन्न होते हैं और शुभ फल की प्राप्ति कराते हैं। तो आपका, आपको आज का यह वीडियो कैसा लगा यह कमेंट के माध्यम से आप जरूर बताएं और सभी लोग इन उपायों को करें। जय श्री राधे, हर हर महादेव, जय माँ चंद्रवदनी।